हेलो दोस्तों, कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा सीखने। आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान टिप एंड ट्रिक शेयर करने वाली हूँ, जिससे आपका काम बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा बिना किसी देर के। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारी सबसे पहली ट्रिक है वो है नए जूते, चप्पल, सैंडल्स के रिलेटेड। बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास नए नए सब चीज़ें होती है, बट वो हम कभी कभार ही पहनते हैं, वो रख देते हैं, बट हमने रखने की वजह से उसके ऊपर बहुत ही धूल मिट्टी होती है, तो वो ना होए तो इसके लिए मैं बहुत ही आसान तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हमारे घर में तो पुराने सॉक्स होते ही है, तो हम क्या कर देते हैं, वो फेंक देते हैं, बट वो सॉक्स का इस्तेमाल करते हुए हम क्या कर सकते हैं, शूज़ हुए, सैंडल हुए, उनको जो है वो कवर बना सकते हैं इस तरीके से। देखो आप, आपको क्या करना है, जो भी सॉक्स होते हैं उनमें दो पेयर होते हैं, तो दोनों ही सैंडल हो या फिर शूज़ हो, किसी पर भी ऊपर आपको एक एक इसका कवर इस तरीके से रेडी करते जाना है। तो आप देखोगे धूल मिट्टी भी नहीं होगी, एक ही जगह पे अच्छा भी दिखेगा, ऑर्गेनाइज दिखेगा, और जब भी आप पहनना चाहते हो तो इजीली निकाल के पहन सकते हो, आपको बिल्कुल उसे पोंछने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट हमारी ट्रिक है, बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे हाथों के ऊपर कुछ कट वगैरह हो जाता है, जब हम बर्तन वगैरह घिसते हैं तो उसमें कट होने की वजह से बहुत ही दर्द होता है, पानी जाने की वजह से या फिर उसके ऊपर साबुन लगने की वजह से। अगर ऐसा कुछ कट आपके फिंगर के ऊपर आया है तो आप क्या कर सकते हो, जिस भी फिंगर के ऊपर, जिस भी उंगली के ऊपर आपका कट आया है तो आपको क्या लेना है, गुब्बारा लेना है और उसे उस उंगली में जो है वो इस तरीके से डालना है। इससे क्या होगा, अगर आपको कपड़े भी धोने हो या फिर बर्तन भी मांजने हो तो बहुत ही आसान तरीके से आप मांज सकते हो। उसके अलावा इसमें जो है गुब्बारे डालने की वजह से बिल्कुल जो है वो पानी नहीं जाता। आप ज़रूर ये ट्रिक फॉलो कीजिएगा, मैं आपको लाइव दिखाती हूँ। मैंने देखो ये टैप के नीचे ही ये रखा है, बट इसमें बिल्कुल पानी नहीं जाता, इरिटेशन भी नहीं होता और कुछ भी लगे हमें, कुछ भी हो जाए, हमें तो घर के काम करने ही पड़ते हैं। इसलिए ऐसे छोटे छोटे ट्रिक अगर आपको पता हो तो आपका ही काम बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा। अभी हम ये निकालेंगे और देखेंगे कि फिंगर में यानी कि उंगली में बिल्कुल भी पानी का एक बूंद भी लगा हुआ नहीं है। ज़रूर ये ट्रिक फॉलो कीजिएगा और आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि किचन है तो किचन में कुछ ना कुछ छोटी मोटी चीज़ तो हमें लग ही जाती है, तो ये ट्रिक सबके लिए बेहद खास होगी। देखो हमारे घर में नेल रिमूवर होता ही होता है, अगर वो नहीं हुआ तो इस तरीके के नेल रिमूव करने के लिए वाइप्स होते हैं, आप नेल रिमूवर ले सकते हो या फिर इस तरीके के वाइप्स ले सकते हो। मेरे पास ये वाइप्स है। नेल रिमूवर लिया तो आपको कॉटन लेना है, उसके ऊपर नेल रिमूवर डालना है। अभी ये क्यों डालना है तो देखो हमारे घर जो बोर्ड होते हैं वो क्लीन करने के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको क्या करना है, डायरेक्टली ये जो है ये बोर्ड पोंछना है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि करंट वगैरह आएगा तो आप क्या कर सकते हो, फिर ये जो वाइप हमने यूज़ किया है या फिर नेल रिमूवर जो कॉटन के ऊपर लेके ये किया है, तो आप करते वक्त पैर के पैरों में जो है वो ज़रूर चप्पल वगैरह पहनिए तो आपको करंट वगैरह नहीं आएगा, या फिर मेन स्विच आप जो है वो बंद कर सकते हो। बहुत ही आसानी से देखो स्विच बोर्ड बहुत ही क्लीन होता है।
नेक्स्ट हमारी ट्रिक है वो है लाइटर के रिलेटेड। रोज़ाना हमें तो लाइटर यूज़ ही करना पड़ता है, बट जैसे ही दिन बीतते हैं तो ये लाइटर भी बहुत ही स्टिकी सा हो जाता है, बहुत इसके अंदर जो है वो मेल बैठ बैठ जाता है और पूरा ही ऐसा लगता है कि इसके ऊपर एक स्टिकी सी लेयर आ जाती है। तो वो क्लीन करने के लिए बहुत ही आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको क्या करना है, एक प्लेट में लेना है थोड़ा सा नमक, उसमें डालना है थोड़ा सा बेकिंग सोडा, नमक बेकिंग सोडा सेम प्रोपोर्शन लेना है। उसके बाद थोड़ा सा उसमें डालना है नींबू का रस और ये लगा देना है लाइटर के ऊपर। हमें नीचे ज़्यादा नहीं लगना और ध्यान रखें कि इसमें हमें पानी की कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए, एक पेस्ट बननी चाहिए। और लगा देने के बाद दो मिनट आपको वो वैसा ही रख देना है। फिर पुराना सा टूथब्रश लेना है और पूरे इसमें घिस देना है। सॉफ्ट सी अगर आपके पास घिसनी हो तो उससे भी आप घिस सकते हो। बहुत ही आसान तरीके से लाइटर चमक सा उठता है। अगर उसमें कुछ धूल मिट्टी भी है तो वो भी बहुत आसान तरीके से चली जाती है। और जो नीचे वाला होल होता है वहाँ पर आप ईयरबड डाल के वो क्लीन कीजिएगा। मैंने वो ट्रिक आपके साथ ऑलरेडी शेयर की है। उसके बाद धोने के बाद आपको क्या करना है, मीन जब आप ये घिसते हैं उसके बाद आपको ये धोना नहीं है, आपको टिश्यू पेपर या फिर नरम कपड़े से ही पोंछना है। अगर आपने ये धो दिया तो उसमें पानी चला जाएगा और लाइटर ख़राब हो जाएगा। तो ज़रूर ये ट्रिक फॉलो कीजिएगा, बहुत ही आसान तरीके से लाइटर चमक उठता है। और अगर आपने ये ट्रिक हर बार फॉलो की तो आपका जो लाइटर है वो ज़्यादा ख़राब भी नहीं होगा और बहुत ही अच्छे से चल जाएगा, बहुत दिन तक चल जाएगा और बहुत ही अच्छे से चमक उठेगा। चलो मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। तो ये देखो बहुत ही क्लीन एंड क्लियर और चांदी जैसा लाइटर जो है वो चमक रहा है। ज़रूर ये ट्रिक फॉलो करके ये लाइटर को चमकाइए और आपकी राय कमेंट में मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। चलो अगली ट्रिक देखेंगे। तो अगली ट्रिक है हमारे बर्तन के रिलेटेड। जो एल्यूमिनियम के बर्तन होते हैं, हार्ड वाटर होने के कारण उसमें काली सी लेयर आने लगती है और उसी के कारण वो एल्यूमिनियम के जो बर्तन होते हैं वो कितना भी घिस दे उसमें जो है वो काली लेयर वैसे की वैसी ही रहती है और वो चमकता नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कोलगेट लेना है आपको, कोलगेट यही ब्रांड का लेना है। और ध्यान रखें आप कोलगेट का इतना अच्छा मैजिक देखने वाले हो ये बर्तनों के ऊपर। मैं बिल्कुल इसमें कुछ भी कट करने वाली नहीं हूँ, आप भी चौंक जाएंगे और आप भी एल्यूमिनियम के बर्तन कोलगेट का इस्तेमाल करते हुए ही चमकाएंगे। थोड़ा सा नमक हम लेंगे, नमक जो है वो स्क्रबिंग एजेंट की तरह काम करता है, इसलिए नमक हम डालेंगे, बाकी हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है। अभी हमें क्या करना है, कौन सी भी घिसनी आप जिससे बर्तन मांजते हो वो लेनी है, सिर्फ आपको ये घिसना है। आप जैसे इसे घिसोगे ना, बहुत ही हल्के हाथों से भी आपने घिसा ना तो पूरा जो लेयर है वो पूरा जो पानी है जैसे हम घिस जाते हैं तो देखो ब्लैकिश ब्लैकिश सा हो रहा है। पूरी जो काली परत होती है वो पूरी निकल जाती है। अगर आप पूरा किचन का क्लीनिंग कर रहे हो, आपके पास स्टील के या फिर एल्यूमिनियम के बर्तन हैं, तो आप उसमें जो है ज़रूर कोलगेट का इस्तेमाल करते हुए क्लीन कीजिएगा। पूरे उसकी जो ब्लैक परत है वो पूरे तरीके से निकल जाएगी। मैंने आपको यहाँ पर दिखाने के लिए सिर्फ पतीला लिया है। बहुत ही आसान तरीके से क्लीन होता जाता है। आप भी कोलगेट का ये इस्तेमाल देख के चौंक जाओगे। बस इसे थोड़ा सा ही घिसने के बाद पूरी काली जो लेयर होती है वो निकल जाएगी और आपको बस ये धो डालना है। बहुत ही आसान तरीके से आपके घर के बर्तन जो है वो चमक उठेंगे, ये मेरी आपसे जो है वो गारंटी है। तो ये देखो धोने के बाद कितना अच्छा सा इसका जो है वो रिज़ल्ट यहाँ पर दिख रहा है। ज़रूर इस तरीके से फॉलो कीजिएगा, मैं आपको पोंछ कर भी दिखाती हूँ। और ऐसे ही ट्रिक अगर आपको देखनी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑल कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आई होप ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। अगली ट्रिक देखेंगे तो देखो हमारे घर में जो है वो चाकू वगैरह होते हैं, कैंची होते हैं और कई बार ये चाकू की के ऊपर इस तरीके से काले काले निशान होते हैं क्योंकि हम उसका कुछ अलग इसके लिए कट करने के लिए अगर उसको जलाए तो इस तरीके से काला उसके ऊपर एक लेयर आती है, या फिर जो चाकू होते हैं उसके ऊपर भी एक स्टिकी सी लेयर आती है, उसकी चमक भी कहीं चली जाती है। तो वो चमक लाने के लिए आपको क्या करना है, प्लेट में लेना है नींबू का रस, थोड़ा सा नींबू का रस आपने विनेगर लिया तो भी चलेगा। उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच के करीब नमक। नमक यहाँ पर बहुत ही अच्छा से जो है स्क्रबिंग का काम करेगा। उसके बाद एक चम्मच हमें डालना है बेकिंग सोडा और बस हमें मिक्स करना है। ध्यान रखें नींबू का रस हमें ज़्यादा नहीं डालना है, उसकी जो है वो पेस्ट होनी चाहिए। इस तरीके से ही हमें नींबू का जो नींबू का रस का जो क्वांटिटी है वो उसमें डालनी है। उसके बाद हम लेंगे कोलगेट। मैं जहाँ पर आपको बोल रही हूँ कोलगेट, तो कोलगेट आपको कोलगेट ही कंपनी का लेना है, वो बहुत ही अच्छे से क्लीन करता है। सब चीज़ें आपको मिक्स मिक्स करनी है। ध्यान रखिए जब भी आप ये सब चीज़ों मिक्स करेंगे, चार चीज़ें हमने डाली है, उसकी एक अच्छी सी पेस्ट होनी चाहिए, वो ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में नहीं होना चाहिए। तो वो जो चाकू के ऊपर है उसकी एक लेयर फॉर्म होनी चाहिए जिससे कि वो क्लीन होने के लिए बहुत आसानी होगी। आपके घर में जितने भी चाकू है, जितने भी कैंची है, वो सब के ऊपर आपको इसकी एक लेयर डालनी है। लेयर डालने की वजह से क्या होगा, आपने इसके ऊपर जो भी गंदगी है आप आपके चाकू के ऊपर, वो सब हमने जो इंग्रेडिएंट डाले हैं वो रिएक्ट होगी और वो गंदगी निकालने के लिए ये बहुत ही आसान तरीका है। अभी देखो मेरे पास कैंचा है, कैंचियों के ऊपर भी मैं लगा रही हूँ। ये सब लगाने के बाद आपको दो मिनट इसे ऐसे ही रख देना है। कोई भी घिसनी आप ले सकते हो। अगर आपका चाकू मेरी तरह बहुत ही काला हो चुका है, जैसे कि मैंने कुछ कट करने के लिए वो जलाया था तो उसकी वजह से वो कालापन नहीं निकल रहा था, तो इसलिए मैंने ये ट्रिक फॉलो की है। जो हार्ड स्क्रब होता है वो यूज़ कीजिए, बाकी के जो चाकू होते हैं उसके लिए सॉफ्ट स्क्रब यूज़ किया तो भी चलेगा।
आप देखोगे कि जो पूरा चाकू के ऊपर का कालापन है वो भी निकल जाएगा। अगर आपने अच्छे से देखा तो बोर्ड के ऊपर आपको एक काली सी लेयर दिख रही होगी, पूरा कालापन इससे निकल जाता है। ज़रूर क्लीन कीजिएगा और फिर अच्छे से आपको जो है पानी से इसे धो कर देना है। इसी तरीके से अगर आपने महीने में इसे क्लीन किया तो बहुत ही ये चमक उठेंगे, अच्छे से भी जाएंगे। और सबसे ख़ास बात, हम किचन के लिए डीप क्लीनिंग करते हैं तो ज़्यादा आपको एफर्ट्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऐसे छोटे-छोटे अगर आपने काम किए तो आपका ही काम बहुत ही कम होता है, टाइम भी बहुत बचता है। ये देखो कितने क्लीन हमारे जो नाइफ़ है यानी कि जो चाकू है वो निकले हैं। I hope आपको ये चाकू की ट्रिक बहुत ही अच्छी लगी होगी और आपने कभी ऐसी ट्रिक फॉलो की क्या वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। चलो कैंची भी उसी तरीके से हमने चमका दी है। चलो अभी अगली ट्रिक देखेंगे। देखो रोज़ाना तो हम कप का इस्तेमाल करते हैं, बट जो कप की मिडल, अ, होता है या फिर जो कप का, अ, पूरा उसका साइड, अ, का एरिया होता है वहाँ पर रोज़ाना हम उसमें चाय पीते हैं तो कहीं ना कहीं वहाँ पर एक मैल सा जम जाता है और वो जो है इस तरीके से उसके ऊपर स्पॉट होने लगते हैं। अभी ये स्पॉट इसलिए होते हैं कि हमारा हाथ उसमें जाता नहीं है तो प्रॉपर वो हम इजीली उसे घिस नहीं पाते या फिर अच्छे से धो नहीं पाते, और ये ऐसे ही हमने नज़रअंदाज कर दिया तो ये स्पॉट कहीं, अ, जो है वो ज़्यादा गहरे होने लगते हैं। तो ये स्पॉट निकालने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। आपको लेना है कोलगेट, अ, उसमें थोड़ा सा जहाँ जहाँ स्पॉट है वहाँ पर आपको डायरेक्टली इसमें अप्लाई कर देना है। सिर्फ एक मिनट आपको इसको रेस्ट देना है। तो ये गंदगी निकालने के लिए बहुत ही आसान होगी। जितने भी आपके पास कप है आप ज़रूर ये फॉलो कीजिएगा, आपको बहुत ही बेटर रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद जो भी घिसनी से आप घिसते हो उसे सिर्फ आपको घिस देना है। अगर आपने ये ट्रिक फॉलो की ना तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपके कप के ऊपर जो निशान है वो तो चले जाएंगे, बट अगर आपने ये चीज़, अ, जो है हर बार फॉलो की तो कहीं ना कहीं ये आपको करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होगी। कई बार कपों में जो है वो बहुत ही गंदगी होती है और वो रोज़ाना इस्तेमाल करते करते उसमें ज़्यादा मैल बैठने लगता है, फिर हम क्या कर देते हैं वो डिस्कार्ड कर देते हैं। तो देखो घिसने के बाद मैंने अच्छे से इसे धो कर लिया है, जो स्पॉट था वो पूरे तरीके से चला गया है। तो ज़रूर ये ट्रिक फॉलो कीजिएगा और आपको पसंद आई क्या वो भी कमेंट में, अ, मुझे बता सकते हो, करके देखना और फिर आपकी राय शेयर करना। जो मिडल में स्पॉट था अभी वो स्पॉट बिल्कुल नहीं है। I hope ये ट्रिक आपके लिए बेहद यूज़फुल रहेगी। चलो अगली ट्रिक देखेंगे सिलेंडर के रिलेटेड। हम तो हर बार, अ, सिलेंडर ख़त्म हुआ तो नया, अ, रख देते हैं, बट जहाँ पर भी हम ये सिलेंडर रख देते हैं वहाँ पर इस तरीके के निशान होते हैं। अगर ये निशान क्लीन करने जाए तो हमें तो बहुत ही मेहनत लगती है, या फिर हम जो है वो स्टैंड वगैरह ख़रीदते हैं, वो स्टैंड भी बहुत महंगे होते हैं। बट ये स्टैंड ख़रीदने की अभी आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, लेना है व्हॅसलीन।
व्हॅसलीन का ही आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है। व्हॅसलीन ये निशान बिल्कुल नहीं होने देता, तो आप ये ट्रिक ज़रूर आजमाना। जब भी आप सिलेंडर लगाते हो, नया सिलेंडर लगाते हो, तो वो सिलेंडर लगाने से पहले आप क्या करना है, आपको व्हॅसलीन लेना है और व्हॅसलीन लेने के बाद थोड़ा सा ही व्हॅसलीन लेना है और जो बॉटम होता है सिलेंडर का वहाँ पर आपको लगाना है। व्हॅसलीन लगाने की वजह से वहाँ पर एक लेयर जम जाएगी और वो लेयर जम जाने की वजह से ये जो सिलेंडर से जो निशान होते हैं वो निशान बिल्कुल नहीं होंगे। देखो कुछ इस प्रकार आपको इसके ऊपर लेयर लगानी है, बहुत ही आसान तरीके से ये होता है। तो अभी आपको जो है वो बिल्कुल स्टैंड लेने की ज़रूरत नहीं है और हो सके तो आप उसके ऊपर यानी कि उसके नीचे न्यूज़पेपर भी रख सकते हो, बट व्हॅसलीन लगाया तो ये निशान बिल्कुल नहीं होते। अभी ये सिलेंडर के निशान कैसे हटाना है उसके ऊपर तो मैंने ऑलरेडी एक ट्रिक शेयर की हुई आ, की हुई है। अगर आपने नहीं देखी तो वो कमेंट में आप मुझे बता सकते हो, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो I hope ये वीडियो आपके लिए बेहद यूज़फुल रहा होगा। ये सब ट्रिक में से आपको सबसे यूज़फुल ट्रिक कौन सी लगी वो भी मुझे कमेंट में बता सकते हो। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।